हेलो स्टूडेंट, आज bsc second year में मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रही हूँ जो आपके परीक्षा में आ सकते हैं और इनको ज़्यादा से ज़्यादा आप पढ़ें, ठीक है। inorganic chemistry का है, यूनिट फर्स्ट में देखिए, सबसे पहले संक्रमण तत्व क्या कहलाते हैं, इनके नाम बताना है, इनका सिंबल बताना है, इनका एटॉमिक नंबर और इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बताना है। फिर दूसरा, संक्रमण तत्वों का निम्नलिखित गुणों का वर्णन, जो संक्रमण तत्व जो होते हैं उनके निम्नलिखित गुणों का वर्णन करना है। तो जैसे आयनन ऊर्जा है, मोस्ट पूछता, ऑक्सीकरण अवस्था, चुंबकीय गुण, उत्प्रेरकीय गुण, ये जो है संक्रमण तत्वों में आप ये ज़्यादा से ज़्यादा इसको पढ़ें। उपसहसंयोजक संख्या, ठीक है। निम्नलिखित तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जैसे वेडनियम है, क्रोमियम है, मैग्नीशियम है और कोबाल्ट है। तो इनका क्या करना है आपको, इनका मतलब पूरा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और ऑक्सीकरण अवस्थाएं याद करना है। पेपर के पर्पज, अधिकांश संक्रमण तत्व अनुचुंबकीय होते हैं, क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है। संक्रमण तत्वों के यौगिक रंगीन क्यों होते हैं, संक्रमण तत्व मुख्यतः परिवर्ती संयोजकता क्यों प्रदर्शित करते हैं। द्वितीय एवं तृतीय संक्रमण श्रेणी के तत्वों के नाम, उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। द्वितीय और तृतीय संक्रमण श्रेणी के तत्वों की मुख्य ऑक्सीकरण अवस्थाएँ हैं, टाइटेनियम है, जर्मेनियम है। निम्नलिखित के इनकी क्या करना है, ऑक्सीडेशन बताना, आयनिक रेडिये बताना है और स्टीरियो केमिस्ट्री बताना है, ठीक है। इसके बाद है कुछ देख, फोस्ट, फॉरेस्ट आरेख है, लेटिमर आरेख है, पोरवेक्स डायग्राम आरेख है, इनको बताना है आपको इसी में ऑक्सीकरण में। ई एन ए नंबर क्या होता है, वर्ण का कोऑर्डिनेशन थ्योरी जो होती है उसके बारे में बताना है, ठीक है। कुछ निम्नलिखित आपके आई यू पी ए सी हैं जिनको भी आपको इसमें बतलाना है, ठीक है। फिर आपको कुछ आई यू पी सी नाम पर है तो इनमें से जो ये पाँच दिन है वो अच्छे से पढ़ लें। इसके बाद रेडॉक्स अपक्रियाएँ, संरचनात्मक समावयता जो है वो बता सकते हैं। वर्ण का सिद्धांत है, संयोजकता सिद्धांत, इसके आधार पर निम्नलिखित यौगिकों की संरचनाएं बताना, वी वी टी जिसे कहते हैं। निम्नलिखित विद्युत रासायनिक श्रेणी से आप क्या समझते हैं। लेंथेनाइड तत्व क्या है, सभी तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखकर ऑक्सीकरण अवस्था। इसी तरह एक्टिनाइड तत्व क्या है, सभी का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास याद करना है। यूरेनियम से नेपच्यून, प्लूटोनियम और अबसेरियम का पृथक्करण कैसे किया जाता है। ब्रॉन्स्टेड लॉरी, आर्नियस, लक्स फ्लोट और लुईस कॉन्सेप्ट बता सकते हैं। नॉन एक्वा सॉल्यूशन, निर्जल विलायक क्या है और द्रव अमोनिया क्या है, इन सबको आप अच्छे से पढ़ लें और ये पेपर में साठ परसेंट तक ये क्वेश्चन आ सकते हैं। Thank you.